Hello everyone, welcome to only civils Guru. तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं 25 February 2022 का करंट अफेयर। I hope आपको पसंद आएगा और पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। और लास्ट में हम 24 February के करंट अफेयर का रिवीजन भी करेंगे, तो बने रहिए एंड तक और स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। क्वेश्चन नंबर वन है, दुनिया का सबसे खूबसूरत माना जाने वाला म्यूजियम ऑफ द फ्यूचर कहाँ खोला गया है? Option A Dubai, option B Mumbai, option C New York या ऑप्शन डी लंदन। तो दोस्तों option number A is correct, Dubai. ये दोस्तों बुर्ज खलीफा जैसी विशाल इमारत के लिए मशहूर दुबई शहर में एक और शानदार बिल्डिंग बनाई गई है, जिसको क्या नाम दिया गया है? तो दोस्तों इसको म्यूजियम ऑफ द फ्यूचर नाम दिया गया है। और ये किससे बनी हुई है? तो दोस्तों ये स्टेनलेस स्टील से बनाई गई है और यहाँ रोबोट की मदद से बनाई गई 1024 कलाकृतियाँ भी रखी गई हैं। वास्तुकला के नमूनों में शुमार होने वाली इस बिल्डिंग को दुनिया की सबसे सुंदर इमारत बताया जा रहा है दोस्तों। किसको? तो म्यूजियम ऑफ द फ्यूचर को दुनिया की सबसे खूबसूरत इमारत बताया जा रहा है। और इस बिल्डिंग को बनाने में नौ साल का वक्त लगा है दोस्तों। कितने? तो इस बिल्डिंग को बनाने में टोटल नाइन इयर्स का टाइम लगा है। तो अब देखेंगे क्वेश्चन नंबर टू, बहुराष्ट्रीय फर्नीचर कंपनी आइकिया इंडिया की पहली महिला सीईओ कौन बनी है? Option A Mahima Gupta, option B Suzanne Pulver, option C Amina Singh या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों option number B is correct, Suzanne Pulver. ये दोस्तों कंपनी आइकिया ने सुजैन पुलवर को अपने भारतीय कारोबार के लिए मुख्य कार्यकाल अधिकारी सीईओ और मुख्य सस्टेनेबिलिटी अधिकारी सीएसओ नियुक्त किया है दोस्तों। और वह यह पद संभालने वाली पहली महिला हैं। और इन्होंने किसका स्थान लिया है? तो दोस्तों इन्होंने आइकिया इंडिया के सीईओ और सीएसओ पीटर वेटजेल का स्थान लिया है इन्होंने। किसने? तो सुजैन पुलवर ने पीटर वेटजेल का स्थान लेंगी। तो अब देखेंगे क्वेश्चन नंबर थर्ड, हाल ही में केंद्रीय उत्पाद शुल्क दिवस यानी कि सेंट्रल एक्साइज डे कब मनाया गया? ऑप्शन ए 20 February, ऑप्शन बी 21 February, ऑप्शन सी 24 February या ऑप्शन डी 23 February. तो दोस्तों option number C is correct, 24 February. ये दोस्तों हर साल 24 February को केंद्रीय उत्पाद शुल्क दिवस यानी कि सेंट्रल एक्साइज डे मनाया जाता है और इस दिवस का संचालन केंद्रीय वित्त मंत्रालय के अंतर्गत केंद्रीय उत्पाद और सीमा शुल्क विभाग की ओर से किया जाता है। और दोस्तों इसका लक्ष्य क्या है? तो दोस्तों इसका लक्ष्य आम लोगों को उत्पाद शुल्क और सेवा शुल्क की अहमियत बताना। और यहीं पे बात करें तो 24 फरवरी 1944 को केंद्रीय उत्पाद शुल्क और नमक कानून लागू किया गया था, जिसके बाद यह हर साल मनाया जाता है दोस्तों। क्या? तो ये हर साल केंद्रीय उत्पाद शुल्क दिवस मनाया जाता है। तो अब देखेंगे क्वेश्चन नंबर फोर, हाल ही में समुद्री वन्य जीव अपराधों से निपटने के लिए किस राज्य सरकार ने मरीन एलिट फोर्स का गठन किया है? Option A Kerala, option B Tamil Nadu, option C Andhra Pradesh या ऑप्शन डी उड़ीसा। तो दोस्तों option number B is correct, Tamil Nadu. ये दोस्तों समुद्री वन्य जीव अपराधों से निपटने के लिए तमिलनाडु सरकार ने मरीन एलिट फोर्स का गठन किया है और यह कदम मन्नार की खाड़ी में समुद्री वन्य जीव अपराधों से निपटने के लिए उठाया गया है। और दोस्तों इस एलिट फोर्स का उद्देश्य क्या है? तो दोस्तों इसका उद्देश्य समुद्री जीवों की रक्षा करना तथा अवैध शिकार व तस्करी को रोकना इसका मुख्य उद्देश्य है दोस्तों। तो अब देखेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव, हाल ही में किसने किसान ड्रोन यात्रा नामक पहल का शुभारंभ किया है? Option A Narendra Modi, option B Amit Shah, option C Rajnath Singh या ऑप्शन डी पीयूष गोयल। तो दोस्तों option number A is correct, Narendra Modi. ये दोस्तों प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गरुड़ एरोस्पेस प्राइवेट लिमिटेड की एक पहल किसान ड्रोन यात्रा का उद्घाटन किया और यह भारत के राज्यों में खेतों में कीटनाशकों का छिड़काव करने के लिए भारत भर के विभिन्न शहरों और कस्बों में सौ किसान ड्रोन को हरी झंडी दिखाई है दोस्तों। तो यहाँ पे बात हुई है गरुड़ एरोस्पेस प्राइवेट लिमिटेड। तो दोस्तों इसके बारे में कुछ पॉइंट डिस्कस करेंगे आपके साथ। तो दोस्तों इसका जो मुख्यालय है वो चेन्नई तमिलनाडु में स्थित है और इसके संस्थापक और सीईओ हैं अग्निश्वर जयप्रकाश। किसके? तो गरुड़ एरोस्पेस प्राइवेट लिमिटेड के सीईओ हैं अग्निश्वर जयप्रकाश। तो अब देखेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स, केंद्रीय मंत्री सर्वानंद सोनोवाल ने ड्रेजिंग संग्रहालय का उद्घाटन कहाँ किया? Option A Madhya Pradesh, option B Visakhapatnam, option C Chandigarh या ऑप्शन डी जयपुर। तो दोस्तों option number B is correct, Visakhapatnam. ये दोस्तों केंद्रीय मंत्री सर्वानंद सोनोवाल ड्रेजिंग संग्रहालय का उद्घाटन विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश के ड्रेजिंग कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया परिसर में किया है और ड्रेजिंग कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया की स्थापना 45वीं वर्षगांठ के अवसर पर इसका उद्घाटन किया गया है दोस्तों। तो आइए देखते हैं ड्रेजिंग कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया क्या है। तो दोस्तों ये भारत की अग्रणी ड्रेजिंग कंपनी है और इसका उद्देश्य ड्रेजिंग और रिलैक्समेशन, समुद्री निर्माण, समुद्री सेवा आदि के क्षेत्र में सेवाएँ प्रदान करना। तो अब देखेंगे क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्न में से किसने विज्ञान सर्वत्र पूजते नामक स्मरणोत्सव कार्यक्रम का शुभारंभ किया है? Option A Rajnath Singh, option B Narendra Modi, option C G Kishan Reddy या ऑप्शन डी स्मृति ईरानी। तो दोस्तों option number C is correct, G Kishan Reddy. ये दोस्तों विज्ञान सर्वत्र पूजते एक अखिल भारतीय कार्यक्रम है जिसके तहत हमारी आज़ादी के 75 वर्ष पूर्ण होने के अवसर पर आज़ादी के अमृत महोत्सव के क्रम में देश की वैज्ञानिक उपलब्धियों की उत्कृष्टता तथा उसकी भावना का उत्सव मनाया जा रहा है। और दोस्तों
यह एक सप्ताह तक देश के पचहत्तर शहरों में एक साथ चलने वाले विज्ञान सर्वत्र पूज्यते का आयोजन संस्कृति मंत्रालय, प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार कार्यालय और विज्ञान प्रौद्योगिकी विभाग की स्वायत्त संस्था विज्ञान प्रसार द्वारा अन्य मंत्रालयों तथा विभागों के सहयोग से किया जा रहा है।
तो अब देखेंगे क्वेश्चन नंबर एट, हाल ही में किस मंत्री के द्वारा प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण डैशबोर्ड लॉन्च किया है? Option A Rajnath Singh, option B Giriraj Singh, option C Piyush Goyal या ऑप्शन डी नरेंद्र मोदी। तो दोस्तों option number B is correct, Giriraj Singh. ये दोस्तों 22 February 2022 को केंद्रीय ग्रामीण विकास और पंचायती राज मंत्री श्री गिरिराज सिंह ने प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण डैशबोर्ड को लॉन्च किया है। और दोस्तों यह डैशबोर्ड योजना की कड़ी निगरानी में मदद करेगा और यह डैशबोर्ड योजना के क्रियान्वयन में पूर्ण पारदर्शिता प्रदान करेगा। और यहीं पे बात की जाए तो दोस्तों ये गाँव के सरपंचों से लेकर निर्वाचन क्षेत्रों के सांसदों तक डैशबोर्ड का लिंक पहुँचा दिया जाएगा। और दोस्तों अब देखेंगे प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण योजना के जो लक्ष्य हैं वो कौन-कौन से हैं। तो दोस्तों इसके जो लक्ष्य हैं ये हैं घरों के निर्माण की गति और गुणवत्ता में सुधार, और सेकंड है लाभार्थियों को समय पर धनराशि जारी करना, थर्ड है लाभार्थियों के खातों में राशि का सीधा हस्तांतरण, और यहीं पे बात करें तो लाभार्थियों को तकनीकी सहायता भी दी जाएगी।
और अब देखेंगे क्वेश्चन नंबर नाइन, हाल ही में कौन से बल्लेबाज टी ट्वेंटी में सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले बने हैं? Option A Virat Kohli, option B Rohit Sharma, option C Hardik Pandya या ऑप्शन डी रविंद्र जडेजा। तो दोस्तों option number B is correct, Rohit Sharma. ये दोस्तों भारतीय कप्तान रोहित शर्मा टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय में सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले बन गए हैं और इन्होंने इस मामले में न्यूजीलैंड के मार्टिन गुप्टिल और भारत के ही विराट कोहली को पीछे छोड़ दिया है दोस्तों। और रोहित शर्मा ने श्रीलंका के खिलाफ लखनऊ के इकाना स्टेडियम में खेले जा रहे टी ट्वेंटी में यह रिकॉर्ड बनाया है। तो अब देखेंगे क्वेश्चन नंबर टेन, आईपीएल यानी कि इंडियन प्रीमियर लीग का पंद्रहवां सीजन कब से शुरू किया जाएगा? ऑप्शन ए 25 मार्च, ऑप्शन बी 26 मार्च, ऑप्शन सी 24 मार्च या ऑप्शन डी 27 मार्च। तो दोस्तों option number B is correct, 26 March. Indian Premier League का पंद्रहवां सीजन 26 मार्च से शुरू होगा। और दोस्तों इसका फैसला किसकी बैठक में लिया गया है? तो दोस्तों इसका फैसला आईपीएल गवर्निंग काउंसिल की बैठक में लिया गया है और इसकी जानकारी आईपीएल के अध्यक्ष ब्रजेश पटेल ने दी है। दोस्तों इस बार 10 टीमों को दो ग्रुपों में बांटा जाएगा और एक टीम को ग्रुप राउंड में कम से कम 14 मैच खेलने होंगे दोस्तों। और यहीं पे बात करें तो आईपीएल में इस बार कुल चौहत्तर मैच होंगे, जिनमें से 70 मैच मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम, ब्राबॉर्न स्टेडियम के साथ नवी मुंबई के डीवाई पाटिल ग्राउंड और पुणे के गहुजे स्टेडियम में खेले जाएंगे। और दोस्तों आईपीएल का जो फाइनल है वो 29 मई को खेला जाएगा। और दोस्तों अब हम करेंगे रिवीजन एक्सरसाइज और रिवीजन एक्सरसाइज में करेंगे आज 24 फरवरी के current affairs का रिवीजन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं question number one, international rubber study group के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो दोस्तों K N Raghavan international rubber study group के चेयरमैन बने हैं। क्वेश्चन नंबर टू है, भारत ने किस देश के साथ नीली अर्थव्यवस्था और महासागर शासन पर रोड मैप समझौते पर हस्ताक्षर किया है? तो दोस्तों भारत और फ्रांस ने नीली अर्थव्यवस्था और महासागर शासन पर हस्ताक्षर किया है। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, किसने रियो ओपन 2022 टेनिस खिताब जीतकर एटीपी 500 चैंपियन बनने वाले सबसे कम उम्र के खिलाड़ी बन गए हैं? तो दोस्तों ये सबसे कम उम्र के खिलाड़ी हैं Carlos Alcaraz. Question number four है, नौका सेवाओं के लिए night navigation mobile app launch करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना है? तो दोस्तों ये असम है।
क्वेश्चन नंबर फाइव है, निम्न में से 22 February 2022 को किस देश ने लगभग 300 साल बाद पहली बार अपना स्थापना दिवस मनाया? तो दोस्तों ये सऊदी अरब ने स्थापना दिवस मनाया है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, कोका कोला इंडिया के सॉफ्ट ड्रिंक ब्रांड थम्सअप ने किस अभिनेता को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो दोस्तों ये शाहरुख खान को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। क्वेश्चन नंबर सेवन है, आईबीएम पूरे एशिया प्रशांत क्षेत्र के लिए अपना पहला साइबर सुरक्षा केंद्र कहाँ स्थापित करेगा? तो ये दोस्तों बेंगलुरु में स्थापित करेगा। क्वेश्चन नंबर एट है, हाल ही में ऋचा घोष किस क्रिकेट फॉर्मेट में सबसे तेज अर्धशतक लगाने वाली भारतीय महिला खिलाड़ी बन गई हैं? तो दोस्तों ये वनडे फॉर्मेट है, उसमें ये भारतीय खिलाड़ी बन गई हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है, हिमालय जड़ी बूटियों के संरक्षण में योगदान के लिए किस राज्य में पहले जैव विविधता पार्क की स्थापना की गई है? दोस्तों ये हिमाचल प्रदेश में जैव विविधता जैव विविधता पार्क की स्थापना की गई है। क्वेश्चन नंबर टेन, हाल ही में किस देश ने अपनी पहली हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेन लॉन्च की है? तो दोस्तों ये जापान ने अपनी पहली हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेन को लॉन्च किया है। और दोस्तों अब है ये आपके लिए कल के प्रश्न का उत्तर। आपसे क्वेश्चन किया था विश्व की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो दोस्तों विश्व की सबसे लंबी नदी नील नदी है।
और ये है आपके लिए आज का प्रश्न, डोडोमा किस देश की राजधानी है? दोस्तों आप ये कमेंट करके बताएंगे कि डोडोमा जो है वो किस देश की राजधानी है।
तो फ्रेंड्स ये था हमारे इम्पोर्टेंट current affair का सेशन। I hope आपको पसंद आया होगा, और पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए। तो चलिए कल मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you.